जोहार दोस्तो इलोक्ट्रोनिक नोलइज 2.0 चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आजकल सबसे ज्यादा आने वाली फोल्ट के बारे में मैं आपको बता देना चाहता हूँ इस से रिमोट के बारे में दॉस्तों अकसर आकसर ये रिमोट अचानक काम करने बंकर दे देखेगा अभी पिलाल में इसको प्रेस कर रहां कुछछ लेकिन ये रिमोट काम नहीं कर रहा दोस्तों कि आप कई लोग सोचेंगे कि इसका कुछ रिमोट कराब होगा बैटरी कराब होगा देखिए दोस्तों पिलाल अभी यह बैटरी नया है दोस्तों फिर भी दोस्तों यह काम नहीं कर रहा तो क्या दोस्तों इसका रिमोट कराब है आए इसे चेक करते हैं सबसे पहले दोस्तों नया हो या पुराना सबसे परले इस शेल का बोल्टेज चेक कर लेते हैं दोस्तों ये डेड़ बोल्ट का सेल होता है दोस्तों तो ये इसमें करीबन डेड़ बोल्ट आसपास बोल्टेज आने चाहिए दोस्तों ये देखें दोस्तों इसमें ये मेरा कि इसमें टू पॉइंट कुछ आ रहा है वोल टू पॉइंट शीक्स यह मेरा मॉल्टिमेटर सायद कुछ इसमें गड़बड़ी आ गए है बाकी इसमें देखिए टू पॉइंट टू शीक्स आ रहे हैं और इस शेल को चेक करते हैं अब लेकिन दोस्तों यह नया सेल है अभी मैं पेकेट से इसको निकाला हूँ इसको डालते हैं इसके बाद देखिए दोस्तों सबसे पहले इसा प्रोब्लम आये आपके साथ तो नया सेल के भी भूरोसा नहीं किया जा सकता है सबसे पहले यह मेरा old remote है गी कर लिजे कि यह काम चलती हुई बेटरी पर चेक कीजी इस एक बाद remote ठेक नहीं है क्योंकि इस remote का rate भी अच्छा गसा है दोस्तो नपोट का यह आता है तो इसमें我 पुराना वाला सेल इसमें डाल कर três एकलत अब दोस्तों देखिए यह देखिए जमें तक भनी है किसा बात नहीं है दोस्तों की रीमोठ्वी बार-बार खराब हो बैटरी भी नया बैटरी पर भी भूरोसा नहीं कह साздता जब तक वो चलें गें हैं तब तक वो काम नहीं के देखे दोसतों आभे मैं जिटी फिएक्ड़ पे से र करके बता देता हूँ देखें इसमें नमबर यह देखें ये बढ़ रहें गहट रहें पर दुस्तों इसमें वही पुराना से लगा हुआ है लेकिन अब मैं इसको हटा के नया वाला सेल लगाता हूं दोस्तों तो देखें जादू क्या होता है देखें दोस्तों यह यह मैं प्रेस कर रहा देखें पर कुछ काम नहीं कर रहा दोस्तों देखें यह मैं वान टू वान प्रेस किया कुछ नहीं काम यह अप वाला कुछ काम नहीं और जैसे मैं त चल पड़ता दोस्तों तो केसा रहा मेरा वीडियो अगर इस वीडियो इस वीडियो को थोड़ा भी इसमें कुछ नॉलेज़ेबल वीडियो आको रहे होंगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब किजिएगा थैंकि दोस्तों